बेरमो के गांधीनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत 4 नंबर माइंस के समीप गोदो नाला में अभी अभी तेज रफ्तार से आ रही स्कॉर्पियो असंतुलन होकर लगभग 100 फीट नीचे जा गिरी। स्कॉर्पियो में 4 लोग सवार थे, जिसमें से घटनास्थल पर एक की मौत हो गई। मरने वाले युवक का नाम राकेश बरनवाल बताया जा रहा है। एक युवक गंभीर रूप से घायल है, जिसको ढोरी केंद्रीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
ये जरीडीह बाजार में बारात आई थी और ये लोग धनबाद वापस लौट रहा था। इसी बीच डीडी माइंस के पास जो है सो टर्निंग है, टर्निंग में जो है सो गाड़ी नदी में आकर खाई में गिरी है और एक आदमी को धोरी अस्पताल भेजा गया था इलाज के लिए, वहाँ से शायद रेफर किया है ranchi. बाकी एक आदमी यहाँ पर बॉडी फंसा हुआ था, डेथ हुई है।
अच्छा, ये सब कहाँ का है सर?
ये तो बारात आया था आपको ये हजारीबाग से, और ये जो बॉडी मिला है ये धनबाद में रहते हैं।
अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपको देश विदेश तक की खबरों से अपडेट रख सकें।
SWADESH VAANI.